दोस्तों, आज के हमारे इस video का टॉपिक है which flow first voltage and current. मतलब कि हमारा जो इलेक्ट्रिकल का सर्किट होता है उसके अंदर Voltage पहले फ्लो होता है या फिर current पहले फ्लो होता है। दोस्तों, यह क्वेश्चन अगर आप इलेक्ट्रिकल के कहीं पे इंटरव्यू देने जा रहे हो तो आपसे ये पूछे जाने के कई चांस होते हैं और कई बार आपसे ये पूछा भी जा सकता है। आपसे इस तरीके से पूछा जा सकता है कि पहले क्या आया, Voltage आया या फिर current आया। तो दोस्तों, अगर आपसे पहले भी ये कभी क्वेश्चन पूछा गया है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, और अगर नहीं पूछा गया है तो आपको उस समय क्या जवाब देना है वो आज की इस video के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, पहले हम इस पॉइंट को समझ लेते हैं और आखिरी में हमको इंटरव्यू में क्या जवाब देना है वो हम बाद में जान लेंगे। तो दोस्तों, इसको आसानी से समझने के लिए हम मान लेते हैं कि हमारे पास में एक ये बैटरी है, ठीक है। अब ये बैटरी के अंदर क्या होता है, एक पॉजिटिव टर्मिनल होता है और एक नेगेटिव टर्मिनल होता है। अब दोस्तों, मैं मान लेता हूँ कि ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव टर्मिनल मेरे को यहाँ से मिल चुका है, तो यहाँ पे मेरा आ गया पॉजिटिव और ये नेगेटिव। दोस्तों, एक चीज़ का आपको यह ध्यान रखना है कि जब तक मैंने हमारी जो इलेक्ट्रिकल की एनर्जी जो बैटरी में सेव है इस पर जब तक मैंने लोड को कनेक्ट नहीं किया है ना, जैसे अगर मैंने यहाँ पे कोई भी लैंप नहीं जोड़ रखा, जैसे अगर मैंने यहाँ पे कोई भी चीज़ नहीं जोड़ रखी इन दोनों वायर पे, तो हमारी इलेक्ट्रिसिटी फ्लो नहीं होती है। उस समय ना हमारा Voltage फ्लो होता है और ना हमारा current फ्लो होता है। पर दोस्तों, जैसे ही हम इसके ऊपर लोड को कनेक्ट कर देते हैं, जैसे अभी मैंने यहाँ पे इसको लोड पे, ये कुछ भी हो सकता है, हमारी मोटर लैंप कुछ भी हो सकता है, तो जैसे मैंने इसको लोड पे कनेक्ट करा तो हमारे इस वायर में से Voltage और current दोनों फ्लो होने लग जाते हैं। पर दूसरा प्रश्न यही है कि पहले Voltage फ्लो होगा या फिर current फ्लो होगा। जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि हमारा कोई भी इलेक्ट्रिकल का कंडक्टर होता है जिसमें से हमारे इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो सकती है। जैसे हम उदाहरण ले रहे हैं कि हमारे पास में एक ये वायर है, ठीक है, तो इस वायर के अंदर हमको पता है कि इसके अंदर कई सारे इलेक्ट्रॉन होते हैं छोटे छोटे। तो और दोस्तों, अगर आपको यह नहीं पता है तो दोस्तों आपको सिर्फ इतनी सी बात को ध्यान रखना है कि हमारे कोई भी चीज़ होती है उसके अंदर हमारे कई सारे इलेक्ट्रॉन होते हैं और वह जो इलेक्ट्रॉन होता है वो इलेक्ट्रॉन हर किसी डायरेक्शन में मूव कर रहे होते हैं। अब जैसे मैंने ये वायर बनाया तो इस वायर के अंदर मैंने आपको बताया कई सारे इलेक्ट्रॉन है, ये अनगिनत इलेक्ट्रॉन होता है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन होता है दोस्तों, ये इलेक्ट्रॉन हर किसी डायरेक्शन में मूव कर रहे होते हैं। जैसे ये इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है, कोई इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है, मतलब हर किसी डायरेक्शन में मूव कर रहा है, मतलब ये एक रैंडम डायरेक्शन में मूव कर रहे होते हैं। पर दोस्तों, जैसे ही हम इस कंडक्टर मतलब इस तार पर इधर से Voltage को अप्लाई करते हैं तो ये Voltage के अप्लाई होने के कारण हमारे जो इतने सारे फ्री इलेक्ट्रॉन है ये सभी एक निश्चित डायरेक्शन में ही फ्लो करने लग जाता है। मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन है ये पहले कभी इधर घूम रहा था, पहले इधर घूम रहा था, कोई भी किधर भी घूम रहा था, पर जैसे मैंने इसमें Voltage अप्लाई किया तो सब एक ही डायरेक्शन में फ्लो होने लग गए। मतलब आप ऐसे समझ सकते हो कि हमारे जब Voltage को अप्लाई किया जाता है तो इलेक्ट्रॉन को ऐसा लगता है कि उसके ऊपर कोई फोर्स लगा रहा है, मतलब उसको कोई धक्का लगा रहा है, और वो सब एक ही डायरेक्शन में मूव करने लग जाते हैं। और दोस्तों, ये जो इलेक्ट्रॉन है ये इलेक्ट्रॉन Voltage के अप्लाई करने से कितना मूव कर रहे हैं, मतलब कितना आगे पीछे हिल रहे हैं, उसकी स्पीड कितनी है, वो स्पीड को हम ड्रिफ्ट वेलोसिटी कहते हैं। मतलब हमारे इलेक्ट्रॉन की बहने की एवरेज स्पीड को हम ड्रिफ्ट वेलोसिटी कहते हैं। पर दोस्तों, आपको इतना सब कुछ याद रखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ मैं इतना समझा रहा था कि हमने जैसे Voltage को अप्लाई किया तो हमारे जो इलेक्ट्रॉन है उस इलेक्ट्रॉन को क्या लगेगा कि उसके ऊपर एक फोर्स लग रहा है, मतलब उसको कोई धक्का लगा रहा है, और धक्का लगाते ही हमारे जो इलेक्ट्रॉन हर कहीं पे मूव कर रहे थे वो एक डायरेक्शन में बहने लग गए। और जब ये इलेक्ट्रॉन एक डायरेक्शन में बहने लग जाते हैं तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में हमारा current बहने लग जाता है। मतलब कि हमारे जो फ्री इलेक्ट्रॉन है वो अगर इस डायरेक्शन में बह रहे हैं तो हमारा जो current है वो current हमारा इसके अपोजिट डायरेक्शन में बहने लग जाएगा।
तो दोस्तों इन सभी बातों को जानने के बाद हमको ये तो पता चल गया कि सबसे पहले हमने Voltage को अप्लाई करा, Voltage के अप्लाई होने के बाद हमारे इलेक्ट्रॉन मूव हुए और इलेक्ट्रॉन मूव होने के बाद में हमारा जो Current है वो Current अपोजिट डायरेक्शन में बहने लग गया। मतलब कि जो हमारा जो Voltage होता है वो Voltage हमारा Current से पहले फ्लो होता है। पर दोस्तों अगर आप इलेक्ट्रिकल के इंटरव्यू में इस आंसर को डायरेक्ट ऐसे बोल देंगे कि हमारा Voltage और Current में Voltage पहले फ्लो होता है तो वो गलत हो सकता है, या फिर वो आपसे पूछ भी सकते हैं कि Voltage कैसे फ्लो होता है, आप उसको बताइए। तो आपको उस समय क्या जवाब देना है? तो दोस्तों उस समय आपको यह लाइन बोलनी है कि अगर हम एटॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो जब हम किसी सर्किट के अंदर Voltage को अप्लाई करते हैं, मतलब कि हम उसके अंदर इलेक्ट्रिकल फील्ड को देते हैं, ऐसा होने के बाद ही हमारा Current फ्लो होता है। और इन सभी कारणों से हमको यह पता चलता है कि Voltage हमारा पहले फ्लो होता है और हमारा Current Voltage के बाद में फ्लो होता है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज के इस video के माध्यम से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। दोस्तों इस video खत्म करने से पहले आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना है कि हमने एक वेबसाइट बनाई है जिसका नाम है W W W dot engineering Dost dot com. दोस्तों इस वेबसाइट पे आपको काफ़ी अच्छे हिंदी में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से जुड़े आर्टिकल मिलेंगे। और दोस्तों आपको यहाँ पे जो भी आर्टिकल मिलेंगे वो इतने आसान शब्दों में होंगे कि यहाँ पे कोई आठवीं या दसवीं क्लास के लड़के भी जाके इनको पढ़ते हैं, वो भी अच्छे से इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल को समझ जाएंगे। तो दोस्तों एक बार हमारी वेबसाइट से जरूर जुड़िए, इसके लिए आप गूगल पर जाकर सर्च मार सकते हो इंजीनियरिंग दोस्त। और दोस्तों आपको वेबसाइट कैसी लगी प्लीज़ वहाँ पे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपको कोई भी सवाल इस video के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल की वीडियो अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।